प्यारे विद्यार्थियों, आज हम कक्षा आठवीं विषय हिंदी के अंतर्गत सेट टू की परीक्षा जो होने वाली है, उसके लिए मैंने एक आदर्श प्रश्न पत्र बनाया है, उसके ऊपर विचार विमर्श करेंगे। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। प्यारे विद्यार्थियों, वीडियो को पूरा देखें। उपसर्ग खोजो। प्रदर्शन शब्द है, इसमें पर उपसर्ग है। प्रशिक्षण शब्द है, इसमें पर उपसर्ग है। प्रशंसक शब्द है, इसमें पर उपसर्ग है। परिवहन शब्द है, इसमें परि उपसर्ग है। विभाग शब्द है, इसमें वि उपसर्ग है। असाधारण शब्द है, उसमें अ उपसर्ग है। प्रत्यय खोजो। खुशहाली में बड़ी ई प्रत्यय है, आज़ादी में बड़ी ई प्रत्यय है, आर्थिक में इक प्रत्यय है, गतिशीलता में ता प्रत्यय है, केंद्रित में इत प्रत्यय है, सतर्कता में ता प्रत्यय है, माध्यमिक में इक प्रत्यय है, सामाजिक में इक प्रत्यय है। मुहावरों का वाक्यों में प्रयोग। हक्का बक्का रहना, हैरान होना। मैं लंबे चौड़े पहलवान को देखकर हक्का बक्का रह गया। बल देना, जोर देना। केवल आर्थिक मामलों पर ही बल देना ठीक नहीं है। धूम मचाना, लोकप्रिय होना। आजकल विश्व कप की धूम मची हुई है। हाथ धोना, गवा देना। बेटे पर इतनी सख्ती मत करो कि उससे हाथ धो बैठो। आंखों से ओझल होना, दूर जाना। देखते देखते वह आंखों से ओझल हो गया। बहुविकल्पीय प्रश्न। श्री कृष्ण के महल के सामने कौन खड़ा था? श्री कृष्ण के महल के सामने सुदामा खड़ा हुआ था। सुदामा ने चावलों की पोटली कहाँ छिपा रखी थी? सुदामा ने चावलों की जो पोटली थी अपनी कांख में छिपा रखी थी। श्री कृष्ण ने सुदामा के पैर कैसे धोए? श्री कृष्ण ने सुदामा के पैर अपने आंसुओं से धोए। सुदामा चरित्र कविता के कवि का नाम क्या है? सुदामा चरित्र कविता के कवि का नाम नरोत्तम दास है। श्री कृष्ण से मिलते समय सुदामा की कैसी दशा थी? सुदामा की दीन दशा थी।
किस जिले में साइकिल की धूम मची हुई थी? पड्डुकोट्टई जिले में साइकिल की धूम मची हुई थी। उन्नीस सौ बानवे में अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर कितनी महिलाओं ने एक साथ साइकिल की सवारी की? तो यहाँ पंद्रह सौ महिलाओं ने एक साथ साइकिल की सवारी की। अठारह सौ सत्तावन में भारतीय सेना ने कहाँ बगावत कर दी थी? अठारह सौ सत्तावन में भारतीय सेना ने मेरठ में बगावत कर दी थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पिचासी में हुई। रानी लक्ष्मीबाई कितनी, कितने वर्ष की लड़ती लड़ती मारी गई? रानी लक्ष्मीबाई बीस वर्ष की लड़ती लड़ती मारी गई। जब उसकी उम्र बीस वर्ष थी तब मारी गई। अब सत्य जो असत्य कथन है, हमें उनके ऊपर विचार करना है। सुदामा ने अपने बगल में चावलों की पोटली छिपा रखी थी, ये कथन सत्य है। सुदामा के मित्र का नाम बलराम था, ये कथन असत्य है। फातिमा को साइकिल चलाने का चाव था, ये कथन सत्य है। प्रकाश पर्व महाराष्ट्र में मनाया जाता है, ये कथन असत्य है। प्रकाश पर्व पंजाब में मनाया जाता है। गुरु ग्रंथ साहिब की रचना या गुरु ग्रंथ साहिब किसने लिखा? गुरु ग्रंथ साहिब की रचना यहाँ कहता है रामदास ने की। ये कथन सत्य है या असत्य है? ये कथन असत्य है। गुरु ग्रंथ साहिब गुरु अर्जुन देव ने लिखा। उधम सिंह उधम सिंह का जन्म 26 दिसंबर 1899 को हुआ। पिता का नाम तेहाल सिंह था, भाई का नाम मुक्ता सिंह था। इनका बचपन का असली नाम शेर सिंह था। इन्होंने किसको मारा? जनरल डायर को। क्यों मारा? जलियावाला जलियांवाला बाग का बदला लेने के लिए। प्रकाश पर्व प्रकाश पर्व पंजाब में मनाया जाता है।
गुरु ग्रंथ साहिब गुरु अर्जुन देव ने लिखा, कब लिखा? सोलह सौ चार ईस्वी में लिखा। स्वर्ण मंदिर कहाँ पर है? अमृतसर में है। गुरु ग्रंथ साहिब में क्या लिखा गया है? सूक्तियाँ लिखी गई है, दोहे लिखे गए हैं और लेखों को लिखा गया है। प्रकाश पर्व गुरु नानक देव की जयंती को प्रकाश पर्व के रूप में मनाया जाता है। अब देखिए पाठों से जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनके ऊपर हम विचार करेंगे। गुरु माता कौन थी? गुरु माता ऋषि संदीपनी की पत्नी थी और उन्होंने चने क्यों दिए थे और कब दिए थे? उन्होंने चने सुदामा को दिए थे। क्यों दिए? जब वे जंगल में श्री कृष्ण और सुदामा लकड़ियाँ लाने के लिए जा रहे थे तो उस समय उनको भूख लगे तो वे इन चनों को खाकर अपनी भूख शांत कर लें। साइकिल आंदोलन से महिलाओं के जीवन में क्या क्या बदलाव आए? स्वाधीनता एवं आज़ादी के प्रति उनमें जागृति की भावना पैदा हुई, आत्मसम्मान की भावना का विकास हुआ, समय एवं श्रम की बचत हुई। लाला झाऊलाल की पत्नी ने कितने रुपयों की मांग की तथा रुपयों का प्रबंध किसने किया? लाला झाऊलाल की पत्नी ने ढाई सौ रुपये की मांग अपने पति से की। रुपयों का प्रबंध बिलवासी जी ने किया। बिलवासी जी ने लोटे को किसे बेचा और उसकी क्या विशेषता बताई? बिलवासी जी ने लोटा एक अंग्रेज अधिकारी मेजर डगलस को बेचा और उसने लोटे को ऐतिहासिक बताया।